Hello my YouTube friends, कैसे हो आप सब लोग। I hope कि आप सब लोग बढ़िया होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। तो फ्रेंड्स welcome है आप सभी का मेरी एक और न्यू वीडियो में। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो जो है बहुत ज़्यादा खास होने वाला है, तो आप सब वीडियो के अंत तक बने रहिए और देखते रहिए कि मैं आज क्या करने वाली हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो फ्रेंड्स आज मैं क्या बनाने वाली हूँ वो तो आप लोगों को पता चल ही गया, बताने की ज़रूरत तो है नहीं। आपने इंट्रो में देख लिया है, थंबनेल में भी देख लिया है और आपने टाइटल भी पढ़ ही लिया होगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने जो है काफ़ी सारे कतरन पीस लिए हुए हैं। तो अभी फेस्टिवल आने वाले हैं और हर घर में जो है न्यू कपड़े हर कोई सिलवाता ही है और इस तरीके के कपड़े जो है कपड़े के कतरन जो है बचने हैं, सबके बचते हैं। तो आप अपने टेलर से जो है आप ले सकते हैं उसको और बहुत ही सुंदर से जो है यहाँ पे देखिए आइटम बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने जो है एक देखिए ऑनलाइन मंगाया था मिरर, तो उसी का बॉक्स है छोटा सा, ये छोटू सा बॉक्स है, इसी से मैं आज बनाने वाली हूँ। तो मैंने इसमें कुछ जो है छोटे छोटे कतरन पीस भर लिए हैं ताकि इसका वेट जो है अच्छे से हो जाए, इसमें हल्का ना लगे। तो इसीलिए आप इसमें जो है न्यूज़पेपर भी भर सकते हैं, कागज़ वगैरह, या फिर इस तरीके से जो है कपड़े वगैरह भी आप इसमें डाल सकते हैं। और फिर अच्छे से इसको टेप से बंद कर लीजिए, देखिए इस तरीके से। तो इसमें थोड़ा सा वजन हो जाएगा और आप कहीं पे भी इसको रखोगे तो आप जो है इसमें वजन रहेगा तो ये सही से रखा भी रहेगा। तो इस तरीके से आप देखिए बंद कर लेना। और मैंने यहाँ पे कुछ जो है कपड़े सिलेक्ट करे हैं जो कि कॉम्बिनेशन के हिसाब से, और आप देखते रहिए आगे मैंने किस तरीके से इसको बनाया है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने एक कार्डबोर्ड जो है एक वो लिया हुआ है, पीस लिया हुआ कार्डबोर्ड का छोटा सा। तो मैं क्या करने वाली हूँ, इसी के साइज़ का यहाँ पे इसको कट करने वाली हूँ। कार्डबोर्ड को थोड़ा सा जो है एक्स्ट्रा कर लूँगी और इसको मैं दबा के थोड़ा सेट कर रही थी ताकि जो हमने कपड़े भरे हैं वो अच्छे से सेट हो जाएं। आप देख सकते हैं मैंने एक बाउल लिया है और इस बाउल को जो है मैं इस पर रख करके एक सर्कल ड्रॉ कर लूँगी। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे कोई भी शेप्स इसमें रख सकते हैं, कोई भी डिज़ाइन निकाल सकते हैं। मैं बहुत सिंपल वे में बता रही हूँ ताकि बच्चे भी बना सकें, इतना सिंपल है। और अभी जन्माष्टमी आ रही है, गणेश चतुर्थी आ रही है, तो आप समझ ही सकते हो कि बहुत ही ज़्यादा जो है ये, ये बनाते हैं सब, हर घर में कोई ना कोई जो है इसको बनाता ही है। तो आप भी ट्राई कर सकते हैं, बच्चों से भी करवा सकते हैं ताकि बच्चों को भी एक थोड़ा सा कुछ मिले करने के लिए एक्टिविटी। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से मैंने इसको सर्कल कट कर लिया है और नीचे से हमें एक इंच के आसपास में देखिए इतना यहाँ से कर लेना है इसको कट, ताकि जो है हमारा नीचे से एक वेस बन जाए इसको रखने के लिए। ये देखिए इस तरीके से हम इसको यहाँ पे पेस्ट करेंगे। तो ये देखिए कुछ डिज़ाइन है जो मैं आपको यहाँ पे दिखा रही हूँ कि आप इसकी डिज़ाइन जो है किस तरीके से निकाल सकते हैं, अपने हिसाब से बना सकते हैं। बहुत ही सुंदर सुंदर डिज़ाइन आप बना सकते हैं। मैंने बहुत सिंपल वे में बताया है क्योंकि मैं ज़्यादा इसमें जो है रखना नहीं चाहती थी डिज़ाइन वगैरह। तो इसी तरीके से आप देखिए बना सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है। तो अभी हम जो है इसको देखिए आगे का प्रोसेस पूरा करते हैं इसको।
जो है कपड़े के साथ हम इसको रैप करना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने ली हुई है फेविकॉल, और फेविकॉल की जगह आप कोई भी ग्लू यूज़ कर सकते हैं और फैब्रिक ग्लू यूज़ कर सकते हैं, ग्लू गन यूज़ कर सकते हैं। बहुत जल्दी काम हो जाता है। फेविकॉल से थोड़ा सा टाइम लगता है सूखने में, और यही है इसका फेविकॉल का, पर एक बार चिपक जाता है तो अच्छा ही चिपकता है। और आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने अच्छे खासा लगा लिया है फेविकॉल, और इसको अच्छे से फैला लूँगी मैं। और फैलाने के बाद जो है हम इसको अपने कपड़े को इसके ऊपर जो है पेस्ट कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने देख सकते हैं रेड कलर का कपड़ा लिया है, आप कोई भी कपड़ा ले सकते हैं। और इसमें जो है थोड़े खिले हुए रंग के कपड़े ही अच्छे लगते हैं, जैसे पीले रंग का कपड़ा हो गया, ऑरेंज रंग का कपड़ा हो गया, या फिर जो है डार्क ब्लू हो गया या रेड हो गया। इस तरीके के जो कपड़े होते हैं वो ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो आप इस तरीके के कोई जैसे दुपट्टा वगैरह आपके पास अगर पड़ा है तो दुपट्टा वगैरह भी आप ले सकते हैं, या फिर कोई साड़ी का या ब्लाउज का पीस पड़ा है, ब्लाउज के पीस तो अक्सर पड़े होते हैं क्योंकि आजकल रेडीमेड जो है ज़्यादातर ब्लाउज़ पहन लेते हैं सब लोग, तो वो भी आपके पास है तो अगर इससे वो आइटम आप बना सकते हैं। और ऑनलाइन आप देखोगे तो अच्छा खासा जो है महंगा मिलता है और घर में आप फ्री में बना सकते हैं। तो दूसरा क्या है फ्रेंड्स कि मेरे पास तो बॉक्स था तो मैंने बॉक्स से इसको जो है बना लिया है। अगर आपके पास बॉक्स नहीं है तो फिर क्या करोगे, आप लोगों के मन में यही ख्याल आ रहा होगा। तो आप जो है कार्डबोर्ड को इस तरीके से चिपका के आप छोटा सा जो है यहाँ पे बना सकते हैं घर में ही, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। फेविकॉल से बहुत आसानी से जो है चिपक करके ये बॉक्स भी बन जाएगा। आप बॉक्स की तरह कुछ और शेप भी देना चाहे तो वो भी बन जाएगी। इसमें ऐसा नहीं है कि आपको सेम इसी तरीके का बनाना है, चौकोर बनाना है। आप कोई भी डिज़ाइन में जो है आप यहाँ पे यू शेप बना सकते हैं, जो है आप कर्व शेप कुछ भी बना सकते हैं यहाँ पे, उसके हिसाब से आप ले सकते हैं। नीचे से खुला भी रख सकते हैं, मैंने तो पूरा दोनों साइड से बंद रखा है, चौकी टाइप का आप रख सकते हैं। तो उस हिसाब से आप यहाँ पे कार्डबोर्ड को कट करिए और अपना पेस्ट कर लीजिए। और इस तरीके से आप देख सकते हैं कपड़े को हमें बिल्कुल भी जो है यहाँ पे मुश्किल नहीं होती है चिपकाने में, क्योंकि हमें जैसे नोटबुक में हम कवर वगैरह चढ़ाते हैं जिस तरीके से, उसी तरीके से हमें यहाँ पे इसको पेस्ट करते जाना है। और पीछे के साइड में आप देख सकते हैं इतना ये जो है फिनिशिंग नहीं हुई है, तो फिर मैं इसमें अलग से कपड़ा चिपका दूंगी, तो ये नीचे की साइड रहेगा। और अगर आप चाहो तो दोनों साइड के लिए एक ही बार में ले सकते हो, एक ही बार में मैंने नहीं लिया था क्योंकि पता नहीं चलता कि कितना जो है यहाँ पे लगेगा। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से मैंने एक छोटा सा पीस लिया था और इसको मैंने यहाँ पे लगा दिया है। तो ये भी, इसकी भी फिनिशिंग जो है बहुत अच्छे से आ जाएगी, आप देख सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से लगा देंगे तो ये जो है अच्छे से चिपक जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने इसको पेस्ट कर लिया है और दोनों साइड से देखिए कितनी अच्छी फिनिशिंग से हो गया है। और अभी मैंने इसके कॉन्ट्रास्ट में ये देखिए इस तरीके का लिया है एक ब्लू कलर का कपड़ा, और इसको जो है मैं जो हमारे पीछे का जो टेक वाला पार्ट होता है उसको हम इस तरीके से यहाँ पे देखिए चिपका लेंगे।
इस तरीके से इसमें पेस्ट कर लेंगे और थोड़ा सा कपड़े को खींच देना है ताकि पीछे की साइड कोई भी जो है यहाँ पे हमारे सिलवटें ना रहे, अच्छे से जो है ये चिपक जाए इस पर। और अभी हमें थोड़ा सा मार्जिन देते हुए इसको कट कर लेना है ताकि पीछे की साइड भी हम जो है इसको पेस्ट करें तो हमारे जो है कपड़ा अच्छे से पेस्ट हो जाए, दिखाई ना दे इसकी कोई भी साइड साइडों से। तो इसी तरीके से मैं इसमें जो है कटिंग कर लूँगी सारा, और कटिंग करने के बाद फिर हम इसको पेस्ट कर देंगे। तो पेस्ट कैसे करना है मैं बता देती हूँ फ्रेंड्स। यहाँ पे देखिए ये जो हमने मार्जिन छोड़ा है ना, इसमें हल्के हल्के से कट लगा लेने हैं हमें, ताकि जो है पीछे की साइड में हम इसको चिपकाएं तो ये बहुत ईजीली हमें जो है चिपक जाए, कोई भी सिलवटें इसमें नज़र ना आए कहीं से भी साइडों में। तो जब हम इसमें कट लगा लेते हैं ना तो हमें फिर सिलवटें नहीं आती हैं, और अगर हम इसको ऐसे ही ऐसे इस तरीके से अगर चिपकाएंगे तो आप देख सकते हैं कि इसमें सिलवटें आ जाएंगी साइडों से, तो फिर वो अच्छा नहीं लगेगा देखने में भी, फिनिशिंग बहुत अच्छी नहीं आएगी। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने इसमें जो है कट लगा लिए हैं ताकि ईजिली चिपक जाए। तो चलिए हम इसको पहले पेस्ट कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कि आगे की साइड जो है इसकी पूरी अच्छे से यहाँ पे हमने पेस्ट कर ली है, बट पीछे की साइड के लिए ये वाला जो कपड़ा है मेरे पास कम पड़ रहा था, तो मैंने यहाँ पे देखिए अलग कपड़ा लगाया है। तो आप भी ऐसा कर सकते हैं, पीछे की साइड में तो अलग कपड़ा लगा सकते हैं और अलग अलग कलर की जो है यहाँ पे बना सकते हैं। तो छोटे छोटे कतरन पीस से ही बना रही हूँ मैं, तो यहाँ पे कोई ज़्यादा वो नहीं है। तो छोटे सब मेरे पास पीस पड़ा था इसलिए मैंने इसको लगा दिया है। और अभी इसके बाद देखिए इसकी फिनिशिंग कैसे आएगी। ये देखिए ये भी हमारा पेस्ट हो गया है, ये भी हो गया, दोनों बेस हमारे तैयार हो गए हैं। तो अभी हम जो है इनको भी आपस में पेस्ट कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए आपको जिस साइड में भी रखना है उसकी साइड पहले आप अच्छे से देख लीजिएगा और उसके हिसाब से किधर को आगे रखना है किधर को पीछे रखना है उसके हिसाब से आप देख लीजिएगा। और इसके नीचे ऊपर की साइड भी देख लीजिएगा, क्योंकि हमने जो इसके पीछे वाला जो जो यहाँ पे बेस बनाया था वो थोड़ा सा हमने अलग कपड़ा लगाया था, तो उसको नीचे ही रखिएगा। इस तरीके से आप देख सकते हैं। और ये जो है फेविकोल से चिपका रही हूँ मैं, तो थोड़ा सा टाइम लगता है फ्रेंड्स, इसमें पाँच मिनट छः मिनट लगते हैं इसको चिपकने में। तो मैंने यहाँ पे देखिए उल्टा करके रख दिया है और अभी मैं इस पर थोड़ा सा वजन रख दूँगी ताकि जल्दी से चिपक जाए। तो ये देखिए फेविकोल की बोतल रख दी थी मैंने। और अभी मैंने यहाँ पे लिए हुई ये लेस, तो ये लेस जो है मैंने ऑनलाइन मंगाई थी, आप लोगों के साथ शेयर भी करी थी मैंने। तो ये देखिए ब्लू कलर इसके साथ अच्छा नहीं लग रहा है, क्योंकि ब्लू कलर का यहाँ पे जो है कपड़ा है तो ये इसके साथ बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था। तो मैंने ये देखिए यहाँ पे ऑरेंज कलर का जो है यहाँ पे लिया हुआ है। तो ये मल्टी कलर की लेस है। तो अगर आपके पास इस तरीके की लेस नहीं है घर में तो आप यहाँ पे कोई दुपट्टे की लेस ले सकते हैं या कोई साड़ी की लेस ले सकते हैं, या फिर जो है आप किसी जैसे सूट वगैरह में निकलती है या फिर बच्चों के कपड़ों में कुछ भी कहीं से भी आप जो है आपके पास रखी है तो उसको आप यूज़ कर सकते हैं यहाँ पे। ये देखिए, या फिर लेस की जगह जो है यहाँ पे आप कोई अच्छा सा शाइनिंग वाला कपड़ा है वो भी आप यहाँ पे लगा सकते हो, या फिर जो है आप मोती वगैरह लगा सकते हो, मिरर लगा सकते हो, वो आपकी चॉइस है। मैंने मिरर इसलिए नहीं लगाया, मिरर में भी मेरे पास पड़े हुए थे काफ़ी सारे, क्योंकि मेरा जो कपड़ा है उसमें जो है अच्छी खासी डिज़ाइन है, ऊपर वाले में भी और नीचे वाले में मिरर की ज़रूरत नहीं है। बस इसमें थोड़ा सा बॉर्डर इसलिए दे रही हूँ ताकि जो है ये अच्छे से इनहेंस होके आ जाए। ये देखिए अभी जो हमारा ब्लू कलर का लेस हमने हटाया था तो उसको हम यहाँ साइडों में लगा देंगे। ये देखिए इस तरीके से, तो अच्छा लगेगा थोड़ा देखने में। तो अभी इसको किसी भी तरीके से लगा सकते हैं, देखिए इस तरीके से भी लगा सकते हैं, इस तरीके से भी लगा सकते हैं, बट मैं साइडों से लगाऊंगी इसको। आप देख सकते हैं कई तरीके से इसके लेस को लगाने की जो है डिज़ाइन है, आप अपने हिसाब से सोच के भी लगा सकते हैं। मैं यहाँ पे साइडों से इसको लगाने वाली हूँ। ये देखिए इस तरीके से साइडों से लगाने पे भी बहुत अच्छा लग रहा था ये, और बहुत ईजिली लग जाता है, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है। और एक और पॉइंट बताती हूँ फ्रेंड्स, ये जो लेस है आप जो है दोनों बेस को चिपकाने से पहले लगाएंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और मैंने इसलिए नहीं लगाया क्योंकि मैंने पहले सोचा नहीं था और मैं एकदम से सोची और एकदम से मैंने लगाया, तो इसीलिए ये बाद में मैंने लगाया था। आप पहले ही लगा लो तो ज़्यादा बेटर रहेगा और ईजिली जो है सूख भी जाएगा जल्दी से और दिक्कत नहीं होगी लगाने में। दिक्कत तो बाद में भी नहीं होती है, लेकिन पहले कर लोगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। और हमारा इतना एक्स्ट्रा था तो मैं इसको यहाँ पे कट करके निकाल दूँगी। तो आप देख सकते हैं दोनों बेस हमारे बिल्कुल फुल रेडी हो गए हैं। और अभी हम बनाने वाले हैं यहाँ पे राउंड वाले पिल्लो, छोटे छोटे से जो हमारे राउंड के लिए होते हैं वो बनाने वाली हूँ मैं यहाँ पे। तो मैंने यहाँ पे देखिए दो कपड़े के पीस लिए हुए हैं, दोनों को मैं आपस में सिल लूँगी इस तरीके से। तो मेरे जो पीसेस है वो दोनों साइड से खुले हैं क्योंकि मेरे पास कपड़ा कम था तो इसीलिए मेरे पास दोनों तरफ से खुले हैं। आप अगर एक साइड से खुला है तो आप वही लीजिएगा इस तरीके से। और मैंने देखिए साइडों से इसको सिल के और यहाँ पे इसका जो है बांध दूँगी इस तरीके से, ये देख सकते हैं। तो जो राउंड वाले हमारे पास क्वेश्चन होते हैं उसी तरीके से बनाना है इसके रखने के लिए, साइड के लिए, singhasan के लिए। तो इस तरीके से मैं इसको बना लूँगी दोनों पीसेस को, ये देख सकते हैं। सुई धागे से बहुत ईजीली बन जाता है, इसमें मशीन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। और आप देख सकते हैं यहाँ पे ये देखिए मैंने इसको सिल लिया है अच्छे से। यहाँ पे नॉट लगा दूंगी मैं ताकि ये आगे जो है खुले ना। और अभी कर लेंगे हम इसको सीधा, ये देखिए। और सीधा करने के बाद फ्रेंड्स मैं इसमें भरने वाली हूँ छोटे छोटे कपड़ों की कतरन पीस। आप इसकी जगह जो है पे रुई भर सकते हैं, कॉटन भर सकते हैं इसके अंदर, और या फिर आप जो है छोटे छोटे कतरन पीस भी भर सकते हैं, आपकी चॉइस है। और दोनों को जो है सिल दूंगी। और आप देख सकते हैं दोनों पीस हमारे यहाँ पे जो है रेडी हो गए हैं बन करके, और छोटे छोटे से क्यूट क्यूट से बहुत प्यारे लग रहे हैं। तो आप देख सकते हैं दोनों मैंने यहाँ पे तैयार कर लिए हैं। और अब हम चलते हैं इसको तैयार करते हैं अपने जो है singhasan के साथ। तो ये देखिए यहाँ पे इस तरीके से रख देंगे इसको। तो आप चाहो तो इसको इस तरीके से भी रख के छोड़ सकते हैं या फिर जो है आप इसको फिक्स कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा फेविकॉल लगा के इसको हल्का सा फिक्स करने वाली हूँ। तो जब फिक्स करने का इसको फिक्स करेंगे ना तो इसका जो है सिलाई है वो नीचे की साइड में ही होना चाहिए, ये बात का आप ध्यान रखिएगा। क्योंकि मैंने तो इसमें साइडों से जो सिलाई लगाई है उसको नीचे की साइड में ही रखा है, ये देखिए, ताकि जो है अच्छी फिनिशिंग आए, दिखाई भी ना दे हमारा जो नीचे का सिलाई है वो। इस तरीके से आप देख सकते हैं।
तो मैंने इसको उल्टा रख दिया था, ये जो डिज़ाइन है ये दोनों आगे की साइड में रखनी थी, तो फिर मैंने इसको सीधा कर दिया है। और आप देख सकते हैं इसका फाइनल लुक इस तरीके से आया है और बहुत ही प्यारा लग रहा था देखने में, छोटा सा क्यूट सा। आप इसको ऐसे भी घर में रख सकते हैं डेकोरेट करके, बट इस पर आप देखिए मैं कान्हा जी को बिठाऊंगी तो कितने प्यारे लगते हैं। और आप समझ ही सकते हैं कि अभी त्यौहार आने वाले हैं तो कितना ज़्यादा यूज में आने वाले हैं। तो ये देखिए हमारे छोटे से प्यारे से क्यूट से कान्हा जी मैंने इस पर बिठा दिए हैं। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को मेरा आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने यार दोस्तों के साथ। और अगर मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ताकि मेरा आगे जो आने वाला वीडियो है वो आप लोगों तक ईजिली पहुंच जाए और आप लोग देख सको। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे कान्हा जी जो है बिठाए हुए हैं और ये जो इसमें जो है बैटरी लगी हुई है नीचे से। और अभी हमारे यहाँ पे बप्पा जी बैठ गए हैं, तो आप जो है अपने अकॉर्डिंग अपने भगवान जी को बिठा सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं एक और नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए अपना खूब सारा ध्यान रखिएगा। Bye bye.